नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां एक तरफ BBC की तरफ से देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ जारी की गई है एक डॉक्यूमेंट्री, जिसको लेकर आज देश भर में बवाल होता हुआ नजर आ रहा है। जहां एक तरफ congress से लेकर तमाम नेता पहुंच चुके हैं सुप्रीम कोर्ट और डाल दी है केंद्र सरकार के खिलाफ याचिका, तो वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के ही बड़े एडवोकेट महेश जेठमलानी ने किया है बड़ा खुलासा कि BBC ने चाइना से पैसा लेकर देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ की है ये साजिश। इस पूरे मामले पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं Umesh Sharma ji, जो कि खुद भी वो सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं। सर, किस तरीके से देख रहे हैं BBC की डॉक्यूमेंट्री जिसे केंद्र सरकार की तरफ से बैन कर दिया गया है, स्ट्रीम नहीं होने दिया जा रहा, जिसको लेकर विपक्ष और तमाम लोगों की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका डाल दी गई है और कहा जा रहा है कि वो सच्चाई है उस पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है और BBC ने सच पर प्रकाश डाला है।
देखिए, सबसे पहले हमको जानना होगा कि ये BBC क्या करती है। BBC बहुत पहले से भारत विरोधी रही है। अगर आप बहुत पहले की इनकी डॉक्यूमेंट्रीज या जो भी चीज़ें देखें तो ये पहले भारत को गरीब, असहाय, निसहाय ऐसा टाइप दिखाते थे, जैसे कि जो ब्रिटेन था वो सही में यहाँ राज कर रहा था, तो ये भारत विरोधी वहाँ भी थे। और जब ये चीज़ें सामने आ गई, जब ब्रिटेन ही की ही हवा निकल गई, जब ब्रिटेन ही इस लायक नहीं रहा कि अपने आप को बता पाए कि हम कितने सुपीरियर हैं या क्या है, जब ब्रिटेन की पोल पट्टी खुल गई, उसके बाद BBC ने जो हमारे यहाँ पॉलिटिकल सेटअप है इसमें छेड़छाड़ करना शुरू कर दिया। और ये एक इमेज हमारी गलत बनाते हैं। भारत में जो भी सरकार है उनके साथ मिलकर या उनका विरोध कर कर भारत की इमेज ये ख़राब करते हैं। हमको इस पर गौर करना चाहिए कि BBC का अकेला एजेंडा है भारत की इमेज ख़राब करने को। पहले भी ये करते रहे हैं। अभी ऐसा हुआ है कि जो इन्होंने जो अभी कारनामा किया है वो बहुत जल्दी पकड़ा गया। पहले वाले कारनामे इनके देर से पकड़े जाते थे, अभी इनका कारनामा बहुत तेज़ी से पकड़ा गया कि इन्होंने हुआई से पैसे लिए हैं, जो कि एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन है, वो चाइना की ऑर्गेनाइजेशन है, वो बैंड है, और उससे इन्होंने पैसे लिए थे। तो अब जो महेश जेठमलानी जी ने बोला है कि ये पैसे लेकर चाइना की कंपनी से, बैंड कंपनी से, और भारत विरोधी चीज़ें, खासकर जो प्रधानमंत्री हैं देश का, उनके विरोध में ये इन्होंने डॉक्यूमेंट्री बनाई। उसमें ये दिखाने की कोशिश की कि जब मुख्यमंत्री थे modi जी तो वहाँ पर उन्होंने मुस्लिम लोगों को टारगेट किया, ये किया, ये, ये फेक चीज़ें बनाई उन्होंने। BBC में ये हिम्मत नहीं है कि आकर सामने बता सके कि उन ट्रायल में क्या हुआ, जो गोधरा में केस हुए थे उनके ट्रायल में क्या हुआ, कितने लोग भागे हुए हैं, कितने लोग प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर पीओ डिक्लेयर हो चुके हैं, भगोड़ा घोषित हो चुके हैं।
इस सब के बारे में BBC बड़ी चालाकी से, बड़ी धूर्तता से और बड़ी घटिया तरीके से छुपा जाती है, मिसलीड कर देती है। आप BBC की कोई भी डॉक्यूमेंट्री देखें तो उनका एक ही एजेंडा होता है, भारत भारत विरोधी। ये बात अलग है कि चूंकि अब केंद्र सरकार इनकी बातें नहीं सुन रही या इनके ब्लैकमेल से इनको कोई तरजीह नहीं दे रही, तो अब ये modi विरोधी भी हो गए हैं और ये इनकी पोल पट्टी बहुत तेज़ी से खुल गई, पकड़ा गया, इनका झूठ पकड़ा गया, इनका टोटल एजेंडा पकड़ा गया। तो ये बात तो बिल्कुल सबको, हमको, आपको सब समझ लेना चाहिए कि ये जो भी कर रहे हैं वो भारत विरोधी इनका एजेंडा है। ये विदेशी ताकतों से हाथ मिलाकर, विदेशी ताकतों के इशारे पर हमारे देश को बदनाम करने के लिए, हमारे जो नेता हैं जिनको वोट जनता देती है, जिनको चुनकर अपना प्रतिनिधि बनाती है, उनको ब्लैकमेल करने के लिए, उनको डिमोरलाइज करने के लिए, हमारे देश की जनता को डिमोरलाइज करने के लिए BBC ऐसे हरकतें करती है, घटिया हरकतें। और ये जो डॉक्यूमेंट्री बनाई है उन्होंने इसी एजेंडा के अंतर्गत बनाई और ये बात अब खुल गई है, पकड़ी गई है। महेश जेठमलानी जी ने सब कुछ सामने कर दिया है। इस पर जो महेश जेठमलानी जी का ट्वीट है वो भी पढ़ने लायक है, उन्होंने कैसे सारी चीज़ों, सारी पोल पट्टी इनकी खोल दी है। तो ये चीज़ हमको अपने दिमाग में बिठा कर रख लेना चाहिए और जब भी BBC का कोई भी नाम हम सुने, कहीं कोई क्लिप देख रहे हों, कोई डॉक्यूमेंट्री देख रहे हों, तो हमको ये गौर करना पड़ेगा कि ये भारत विरोधी एजेंडा को प्रचारित कर रहे हैं, प्रसारित कर रहे हैं, चाहे वो modi जी को एंटी मुस्लिम दिखाएं या हिंदू मुस्लिम की बात करें और दूसरे को कहें कि वो सांप्रदायिक हैं। सच्ची बात तो ये है कि ये खुद ही सांप्रदायिक लोग हैं और ये सांप्रदायिक भावना को ये खुद भड़काते हैं जनता के सामने। चूँकि मीडिया, BBC एक पुराना कॉरपोरेशन है और मीडिया का बहुत इम्पैक्ट है आज के दिन में, तो मीडिया का मिसयूज़ करते हुए, गलत यूज़ करते हुए ये ऐसी हरकतें करते हैं। और अब कुछ गिने चुने congress के लोग या जो नेता जो पीआईएल जिन्होंने फाइल किया है, अब वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और ऐसे ऐसे जो जुमले हैं उसका गाना गाएंगे, टीवी पर डिबेट करेंगे, फालतू की बकवास करेंगे। सच्चाई ये है कि ये भारत विरोधी बात थी जिसको केंद्र सरकार ने बिल्कुल सही तरीके से बैन कर दिया है और ये क्लिप देखने लायक है नहीं, आप इसको ना देखें। और अगर देखें तो इस भावना से देखें कि देखो कितने धूर्त हैं ये लोग कि भारत विरोधी एजेंडा को कितनी चालाकी से, कितने घटिया तरीके से ये लोगों को दिखा रहे हैं, विश्व के सामने प्रसारित कर रहे हैं और इनका इसको लेकर विरोध होना ही चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
सर, एक तरफ केंद्र सरकार की तरफ से इस डॉक्यूमेंट्री को बैन कर दिया गया है, तमाम जो एक्शन है वो लिए गए हैं। पर वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस, कर्नाटक कांग्रेस की बात करें या तमाम और जगह से कांग्रेस के ट्वीट सामने आ रहे हैं, बयान सामने आ रहे हैं नेताओं के कि वो कश्मीर फाइल्स की तरह सच्ची डॉक्यूमेंट्री है, प्रकाश डाला गया है BBC की तरफ से, वो सच्चाई है, उसे लोगों को देखना चाहिए। इस तरीके से प्रेरित लोगों को किया जा रहा है इस डॉक्यूमेंट्री को देखने के लिए, सिर्फ इसी डर से कि 2024 में लोकसभा का चुनाव है और modi को टारगेट किया जा रहा है, देश के प्रधानमंत्री को टारगेट किया जा रहा है BBC की तरफ से, चाइना से हाथ मिलाकर, सिर्फ इसीलिए एक तरफ विपक्ष जो है वो पीआईएल दाखिल कर रहा है।
हाँ, ये तो दिखाई दे रहा है और आप देख लेंगे। ऐसा लगता है, मुझे भी लगता है, सबको लगता है और ये आम चर्चा में है कि BBC अब आगे भी ऐसी घटिया हरकतें करती रहेगी। चूँकि 2024 का चुनाव अब सामने आ गया है तो BBC का एक ही काम है, लेटेंट रूप से छिपकर धूर्तता से एक भारत विरोधी एजेंडा चलाना। जो भी सरकार इनके हिसाब से नहीं मानती है बातें, जो भी सरकार इनके हिसाब से नहीं चल रही है, उस सरकार को बेदखल कराना, उस सरकार को नुकसान करना। लेकिन वो दिन अब लद गए हैं, BBC की कलई खुल चुकी है, BBC जैसी ऑर्गेनाइजेशन अब इनइफेक्टिव है। भारत की जनता इन चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ चुकी है और इन बातों को देखते हुए कोई भी वोटिंग पे असर नहीं पड़ता। जो भारत में वोट होता है, जो भी चुनाव होते हैं लोकसभा के या विधानसभा के, वो अपने विषयों पर होते हैं, पॉलिटिकल सब्जेक्ट्स पर होते हैं, स्टेट के वेलफेयर एक्टिविटीज़ पर होते हैं, किसने कितना डेवलपमेंट का काम किया, कि कितनी सरकार, कौन सी सरकार कितनी ईमानदार है, उस उन विषयों पर वोट होते हैं। इसलिए BBC का ऐसा करना या करते रहना एक हास्यास्पद बात है, कहीं इससे कोई इम्पैक्ट पड़ने वाला है नहीं। और BBC को चाहिए कि इन बातों को रोक लें या करना बंद कर दें, या कम से कम ये बोल दें कि हाँ हमने ऐसा किया, गलती हुई, हम आगे से ऐसा नहीं करेंगे। उसको करने की बजाय ये चोरी और सीनाजोरी के मुहावरे को चरितार्थ करते हुए ये बार बार अपनी चीज़ों को जस्टिफाई कर रहे हैं। और आपको बाद में हो सकता है ये बात पोल पट्टी खुल जाए कि जो पीआईएल डाली गई है या जो पीआईएल गैंग ने जो भी कारनामे किए हैं, उनकी भी फंडिंग किसी ऐसी ही विदेशी एजेंसी से हो रही हो, या वो लोग भी ऐसे ही कहीं से किसी और के इशारे पर नाच रहे हों, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये जो पीआईएल डाली गई है, इनका क्या हश्र होने वाला है सब जानते हैं। और ये जो मुहावरे और जुमले गढ़ेंगे कि हमारा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन छीना जा रहा है, जनता को जानने का हक है, उस डॉक्यूमेंट्री को देखने दो, जिसको मन होगा वो देखेगा, जिसको नहीं मन होगा वो नहीं देखेगा, तो ऐसे जुमले गढ़े जाएंगे, बताए जाएंगे, लेकिन ये नहीं बताया जाएगा कि ये एक बहुत ही दुर्भावना से किया गया और मोटिवेटेड एक्शन है, जिसको कि जिसकी पोल पट्टी खुल गई है, जिसको कि सरकार ने पकड़ लिया है और बैन कर दिया है। अगर BBC में ताकत है, मैं चैलेंज करता हूं कि ये जाएं कोर्ट और उस बैन को हटवाएं और लोगों को दिखाएं कि देखो जी हमने ये दिखाया था और ये ये हमारे पास प्रूफ है। ये सारी चीज़ें हम दिखाते हुए कहते हैं कि हम इस डॉक्यूमेंट्री को ब्रॉडकास्ट करेंगे और हमें ना रोका जाए। अगर इनकी बातों में सच्चाई है तो अदालत भी इनको जगह देगी, लेकिन ऐसा ये करेंगे नहीं, कर नहीं पाएंगे।
और जो इनकी दुर्भावना है, जो भी ये इलेक्शन के समय पर डैमेज करना चाहते हैं, वो सब पोल पट्टी इनकी अब खुल गई है।